हाइजेनबर्ग अनिश्चितता सिद्धांत सामान्य पॉप संस्कृति में विस्तार करने के लिए क्वांटम भौतिकी के मुट्ठी भर विचारों में से एक है। इसका कहना है कि आप वस्तु की सही स्थिति और सही रफ्तार को एक साथ नहीं जान सकते, और वो साहित्यिक आलोचना से लेकर खेल की कमेंट्री तक हर जगह एक रूपक के रूप में प्रकट होता है। अनिश्चितता का वर्णन माप के फल के रूप में किया जाता है कि वस्तु की स्थिति को मापने की क्रिया रफ्तार बदलती है या इसका उल्टा होता है। वास्तविक उत्पत्ति कहीं अधिक गहरी और अधिक आश्चर्यजनक है। अनिश्चितता सिद्धांत मौजूद है क्योंकि ब्रह्मांड में हर चीज़ एक ही समय में एक कण और एक लहर दोनों की तरह व्यवहार करती है। क्वांटम यांत्रिकी में वस्तु की सही स्थिति और रफ्तार का कोई मतलब नहीं होता। इसे समझने के लिए हमें सोचना होगा कि कण या तरंग की तरह बर्ताव करने का क्या मतलब। परिभाषा के अनुसार कण किसी भी समय एक ही स्थान पर मौजूद होते हैं। हम इसे एक ग्राफ द्वारा दर्शा सकते हैं, जो किसी विशेष स्थान पर वस्तु को खोजने की संभावना को दर्शाता है, जो एक स्पाइक की तरह दिखता है, एक विशिष्ट स्थान पर 100 प्रतिशत और हर जगह शून्य। दूसरी ओर तरंगें अंतरिक्ष में फैले हुए व्यवधान हैं, जैसे किसी तालाब की सतह पर फैली हुई लहरें। हम तरंग के पैटर्न की खूबियों, खासतौर से वेवलेंथ को समग्र रूप से पहचान सकते हैं, जो कि दो पड़ोसी चोटियों या दो पड़ोसी घाटियों के बीच की दूरी। हम उसे मात्र एक स्थिति असाइन नहीं कर सकते, इसके कई विभिन्न जगहों में होने की संभावना है। क्वांटम भौतिकी के लिए वेवलेंथ आवश्यक है, क्योंकि वस्तु की वेवलेंथ उसके आवेग यानी पिंड गुणा गति से संबंधित है। तेज गति से चलने वाली वस्तु में बहुत अधिक गति होती है, जो कम तरंग दैर्घ्य से मेल खाती है। एक भारी वस्तु में बहुत अधिक गति होती है, भले ही वो बहुत तेज गति से न चल रही हो, जिसका फिर से अर्थ हुआ कम तरंग दैर्घ्य। यही कारण है कि हम रोज़मर्रा की वस्तुओं की तरंग प्रकृति पर ध्यान नहीं देते। यदि आप किसी बेसबॉल को हवा में उछालते हैं तो इसकी तरंग दैर्घ्य एक मीटर के खरबवे के खरबवे हिस्से के बराबर होती। परमाणुओं जैसी छोटी चीज़ों की तरंग दैर्घ्य इतनी बड़ी हो सकती है कि प्रयोगों में मापी जा सकती। यदि हमारे पास एक शुद्ध तरंग है तो हम इसकी तरंग दैर्घ्य और इस प्रकार इसकी गति को माप सकते हैं, लेकिन इसकी कोई स्थिति नहीं है। हम किसी कण की स्थिति तो जान सकते हैं, लेकिन उसकी तरंग दैर्घ्य के बारे में उसका संवेग नहीं जान सकते। स्थिति और गति जानने के लिए हमें दो चित्रों को मिलाकर एक ग्राफ बनाना होगा, जिसमें एक छोटे से क्षेत्र में तरंगें शामिल हों। हम ये कैसे कर सकते हैं? विभिन्न वेवलेंथ की तरंगों को संयोजित करके, यानी हमारी क्वांटम वस्तु को विभिन्न आवेगों के होने की कुछ संभावना देकर। तो हम पाते हैं कि ऐसे स्थान हैं जहाँ चोटियाँ एक बड़ी लहर बनाती हैं और अन्य स्थान जहाँ एक की चोटियाँ दूसरे की घाटियों में भर जाती हैं। परिणाम में ऐसे क्षेत्र जहाँ हम तरंगों को कुछ भी नहीं के क्षेत्रों से अलग करते हुए देखते हैं। यदि हम तीसरी लहर जोड़ते हैं तो वे क्षेत्र जहाँ लहरें कैंसिल हो जाती हैं, बड़े हो जाते हैं, लहरदार क्षेत्र संकरे हो जाते हैं। अगर हम तरंगे जोड़ते जाते हैं तो हम एक छोटे से क्षेत्र में स्पष्ट वेवलेंथ वाला वेव पैकेट बना सकते हैं। ये तरंग और कण प्रकृति दोनों क्वांटम वस्तु हैं, पर इसके लिए हमें स्थिति और आवेग दोनों के बारे में निश्चितता को खोना पड़ेगा। स्थिति मात्र एक बिंदु तक सीमित नहीं है। वेव पैकेट के केंद्र की किसी रेंज में उसे पाने की अच्छी संभावना है और हमने वेव पैकेट को बहुत सारी तरंगों को जोड़कर बनाया, यानी उनमें से किसी एक से संबंधित आवेग से उसे पाने की कुछ संभावना है। स्थिति और गति दोनों अब अनिश्चित हैं और अनिश्चितताएँ जुड़ी हुई हैं। यदि आप एक छोटा तरंग पैकेट बनाकर स्थिति की अनिश्चितता को कम करना चाहते हैं तो आपको अधिक तरंगे जोड़ने की आवश्यकता है, जिसका अर्थ है बड़ी गति अनिश्चितता। यदि आप गति को बेहतर तरीके से जानना चाहते हैं तो आपको एक बड़े तरंग पैकेट की आवश्यकता है, जिसका अर्थ है एक बड़ी स्थिति अनिश्चितता। यह हाइजेनबर्ग अनिश्चितता सिद्धांत है, जिसे 1927 में जर्मन भौतिकीविद वर्नर हाइजेनबर्ग ने प्रस्तुत किया। यह अनिश्चितता अच्छी या बुरी तरह से मापने का मामला नहीं है, बल्कि कण और तरंग प्रकृति को संयोजित करने का परिणाम है। अनिश्चितता सिद्धांत केवल माप पर एक व्यावहारिक सीमा नहीं है, ये एक सीमा है कि किसी वस्तु में कौन से गुण हो सकते हैं जो ब्रह्मांड की मूलभूत संरचना में ही निर्मित हैं। क्वांटम यांत्रिकी की दिमाग को चकरा देने वाली दुनिया में गहराई से गोता लगाएँ और इस वीडियो में देखें कि क्या आप इस क्षेत्र के सबसे बदनाम विचार प्रयोगों में से किसी के भी माध्यम से पहेली बना सकते हैं।